हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Learn Technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है आईआईटी की तरफ से, Indian Institute of Technology Bhubaneswar की तरफ से रिक्रूटमेंट notification जारी करा गया है। नॉन टीचिंग स्टाफ की पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए हैं। ऑल ओवर इंडिया से आप अपनी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आपको जो है वो ऑफलाइन भी अपनी एप्लीकेशन जो है उनके बताए हुए एड्रेस पे भेजनी है। डिटेल में हम लोग इसके पूरे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, कैसे आपको अप्लाई करना है उसके बारे में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले बता देता हूँ कि ये शुरुआत की जो जॉब्स हैं इनमें से अगर हम जो है वो एक दो रिक्रूटमेंट छोड़ दें तो सभी में एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो बहुत अच्छा मौका आपके लिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ रिक्रूटमेंट जो है वो फ्रेशर्स के लिए भी हैं, तो उन्हीं के बारे में हम लोग जो है इस वीडियो में बात करने वाले हैं। यहाँ पे कुछ रिक्रूटमेंट रेगुलर बेसिस पे और कुछ डेपुटेशन पे है। रेगुलर के लिए आप सभी अप्लाई कर सकते हैं, डेपुटेशन के लिए जो है वो आप सभी अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे अप्लाई का बटन बना हुआ है, यहाँ पे क्लिक करके आप जिस भी पोजीशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं क्लिक करके आप अप्लाई करना शुरू कर सकते हैं। बाकी हम चलेंगे notification में, देखते हैं क्या लिखा गया है notification में। सबसे पहले दोस्तों ऑनलाइन एप्लीकेशन मांगी गई है। ऑनलाइन के बाद आपको जो है वो ऑफलाइन भी अप्लाई करना पड़ेगा। नॉन टीचिंग पोजीशंस है, पोजीशंस की बात करें यहाँ पे आप देख सकते हैं टेक्निकल ऑफिसर, सुपरिटेंडेंट, इसके अलावा जो है वो जूनियर असिस्टेंट, जूनियर अकाउंटेंट, इसके अलावा मल्टीटास्किंग स्टाफ की अलग अलग रिक्रूटमेंट है जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। ये सैलरी का जो है उन्होंने स्ट्रक्चर दिया है, किस किस पोजीशन के लिए कितनी कितनी सैलरी होगी। यहाँ पे वैकेंसीज दी हुई है, आप आके रीड करिएगा, आपको पता चल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो चौबीस पाँच से आवेदन शुरू है, चौबीस छः तक चलेंगे, इसी के बीच में आपको अप्लाई करना पड़ेगा। अब बात करते हैं दोस्तों पोजीशन की, किन किन पोजीशंस के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और किन किन पोजीशन के लिए आप फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस लोगों के लिए हम लोग जो है इस वीडियो में ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। अगर आपको जो है वो ये notification चाहिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाके notification रीड करिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। पहली पोजीशन है जूनियर टेक्नीशियन की। बी बी टेक कर रखी है आपने सिविल में, इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में, इलेक्ट्रॉनिक में, कंप्यूटर साइंस में, आप बिल्कुल एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अगर ये नहीं है तो डिप्लोमा के साथ आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस जो है वो होना चाहिए। अगर ये नहीं है तो आईटीआई के साथ पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये दोस्तों जो है वो क्राइटेरिया है। बी बी टेक के साथ आप बिल्कुल फ्रेशर एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। Thirty two year maximum age limit रखी गई है, आपकी एज अठारह से कम और थर्टी टू ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ें, तो यहाँ पे दोस्तों मल्टीटास्किंग स्टाफ की रिक्रूटमेंट है, जिसमें कि administration, electrician, plumber, carpenter, telephone exchange, इन सभी के लिए आवेदन मांगे गए हैं। अठारह हज़ार से लेके 56,900 तक आपको जो है वो सैलरी मिलेगा, साथ में अदर अलाउंस जो है वो मिलेंगे। सताईस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। और यहाँ पे दोस्तों अलग अलग पोजीशन के लिए अलग अलग जो है वो क्वालिफिकेशन है। मैट्रिकुलेशन के साथ आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं एमटीएस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। यहाँ पे किसी भी तरह का एक्सपीरियंस आपके पास नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन तीन साल का अगर एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे आपको फ़ायदा मिल सकता है, आपकी सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है इलेक्ट्रीशियन के लिए रिक्रूटमेंट है, आईटीआई आपने कर रखी है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास सर्टिफिकेट कोर्स आपने कर रखा है नेशनल स्किल डेवलपमेंट सेंटर का इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है वो एच डी आपके पास लाइसेंस जो है वो होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ भी एक्सपीरियंस डिज़ायरेबल है, अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं एज ए फ्रेशर। आईटीआई के लिए इलेक्ट्रीशियन के लिए एक और रिक्रूटमेंट है जिसमें एमवी लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा प्लांट ऑपरेटर मैकेनिक की रिक्रूटमेंट है, आईटीआई आपने कर रखी है फिटर में, इलेक्ट्रीशियन में, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। या आपके पास सिक्स मंथ का जो है वो सर्टिफिकेट कोर्स है नेशनल स्किल डेवलपमेंट सेंटर का, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ भी तीन साल का एक्सपीरियंस डिज़ायरेबल है, अगर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। प्लम्बर के लिए टेंथ पास एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं, अगर आईटीआई कर रखी है तो फ़ायदा मिल सकता है, लेकिन आप टेंथ के साथ भी आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। कारपेंटर के लिए आपने टेंथ कर रखी है या आपने आईटीआई कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और डिज़ायरेबल है यहाँ भी ये चीज़ें, आप टेंथ के साथ बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। टेलीफोन ऑपरेटर के लिए अगर आपने आईटीआई कर रखी है electronics and electronics and communication में, आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने इंजीनियरिंग कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर रखी है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कर रखी है, आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास जो है वो कोई जो है वो सिक्स मंथ का सर्टिफिकेट कोर्स है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का, टेलीफोन ऑपरेटर का, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर इन, आपको जो है वो इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये थी दोस्तों रिक्रूटमेंट फ्रेशर्स के लिए, जिनके लिए आप फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। बाकी एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट के लिए बहुत रिक्रूटमेंट है, आप notification रीड करिए, आपको मिल जाएगी। आवेदन करने की जो दोस्तों प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है। 24 मई से आप आवेदन कर पाएंगे। ऑनलाइन आवेदन 24/6 यानी कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून तक चलेंगे। और जो हार्ड कॉपी भेजने की लास्ट डेट है वो 4/7/2022 है, यानी कि फोर्थ ऑफ जुलाई तक आप अपनी हार्ड कॉपी उनके बताए हुए एड्रेस पे भेज सकते हैं। बाकी ऑनलाइन आवेदन जो है वो 24/6 तक आपको करना है। आशा करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। स्पीड पोस्ट का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, कोरियर का इस्तेमाल कर सकते हैं, बस आपकी एप्लीकेशन जो है वो लेट नहीं होनी चाहिए, वहाँ तक टाइम पे पहुँच जानी चाहिए। अगर डिले हो जाता है तो वो रिजेक्ट कर देंगे, ये चीज़ का भी ख्याल रखिएगा। और फीस आपको ऑनलाइन पे करनी है तो आपकी फ़ीस भी जो है वो नॉन रिफंडेबल होती है, और जो है वो आपकी फ़ीस जो है वो ज़ाया ना जाए, इसलिए आपको जो है वो सोच समझ के आवेदन करना है। इसके अलावा दोस्तों पाँच सौ रुपये की एप्लीकेशन फ़ीस जो है आपको भेजनी है, जो कि नॉन रिफंडेबल है, किसी भी सूरत में वापस नहीं होगी, तो ये चीज़ भी ध्यान में रखिएगा। बाकी अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं या आप एससी से हैं, एसटी हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, ट्रांसजेंडर कैटेगरी से आते हैं, तो आपको किसी भी तरह की फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं है, आप बिना फ़ीस के अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया कि किसी भी सर्कमस्टांसिस में एप्लीकेशन फ़ीस रिफंड नहीं होगी, तो आप अपनी जब अप्लाई करेंगे एप्लीकेशन तो सोच समझ के टाइम पे जो है वो अप्लाई करिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पास क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस जो है वो ज़्यादा है तो आपकी सैलरी जो है वो बढ़ भी सकती है, आपको ज़्यादा सैलरी दी जाएगी उनके मुकाबले में जो फ्रेशर्स जो है वो भर्ती हो रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो आपको अलग से एप्लीकेशन जो है वो भेजनी पड़ेगी, एक एप्लीकेशन से आप दो पोस्टों के लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ें तो यहाँ पे जो है क्रूशल डेट उन्होंने बताई है आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज देखने की, आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो, आपकी एज हो, चाहे आपका एक्सपीरियंस हो, वो आप क्लोजिंग डेट तक जो है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। क्लोजिंग डेट क्या है? ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून, यानी कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून तक आपका सारा क्राइटेरिया कंप्लीट हो जाना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में यहाँ पे डिटेल में नहीं बताया गया, लेकिन उन्होंने ये ज़रूर लिखा है कि वो लोग देखेंगे और अपने अकॉर्डिंग जो है वो जो है वो स्क्रीनिंग जो है वो करेंगे और उसके बाद जो है वो सिलेक्शन क्राइटेरिया सेट करेंगे। तो शॉर्टलिस्टेड करा जा सकता है कैंडिडेट को, वो देखेंगे कि कितनी एप्लीकेशन जो है उनके पास आती हैं, उसी के अकॉर्डिंग जो है ये लोग क्राइटेरिया सेट करते हैं, तो एप्लीकेशन बहुत जाएंगी। तो यहाँ पे हो सकता है रिटन एग्जामिनेशन हो और उसके बाद इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन हो जाए, लेकिन यहाँ पे डिटेल में इसकी जानकारी नहीं दी गई है। इसके अलावा दोस्तों कौन-कौन से सर्टिफिकेट आपको लगाने हैं, प्रिंट आउट ऑनलाइन एप्लीकेशन का ड्यूली साइंड लगाना है। इसके अलावा सेल्फ अटेस्टेड जो कॉपीज़ होती हैं, मार्कशीट्स होती हैं, सर्टिफिकेट्स होते हैं, उनकी फोटो कॉपीज़ लगानी है, पिक्चर्स लगानी है। इसके अलावा आपके जो रिलेवेंट सर्टिफिकेट्स होंगे उनकी जो है वो आपको फोटो कॉपीज़ लगानी है। और इसके अलावा अगर आप जो है वो S C S T community से आते हैं, पी डब्ल्यू डी से आते हैं, ओ बी सी से आते हैं, तो आपको कम्युनिटी सर्टिफिकेट की फोटो कॉपीज़ भी साथ में अटैच करके भेजनी पड़ेगी। इसके अलावा दोस्तों किस एड्रेस पे भेजनी है उसकी जानकारी यहाँ पे दी गई। इस एड्रेस पे आपको आपकी एप्लीकेशन जो है वो हार्ड कॉपी भेज देनी है। पहले ऑनलाइन अप्लाई करना है, उसके बाद प्रिंट आउट निकाल के सपोर्टिव डॉक्यूमेंट की फोटो कॉपीज़ के साथ इनके बताए हुए एड्रेस पे भेज देना है। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। आशा करता हूँ कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। आप notification रीड करिए, आपको लगता है आप एलिजिबल हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज की इस वीडियो में। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। अगर वीडियो से रिलेटेड आपके कुछ भी क्वेश्चन हैं कमेंट सेक्शन में लिखिए, आपके जो क्वेश्चन हैं उनके आंसर्स देने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। तो मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।